अलग करने के तरीके, फटकना। आपने जब रेलगाड़ी में यात्रा की होगी तो ग्रामीण इलाकों में आपने महिलाओं को ऊंचाई पर खड़े होकर एक टोकरी को अपने सिर के ऊपर लगातार हिलाते देखा होगा। ये महिलाएँ हवा की मदद लेकर अनाज से छिलके और अन्य हल्की अशुद्धियों को दूर करती हैं। अनाज क्योंकि भारी होता है, इसलिए वह एक ढेर में ज़मीन पर गिरता जाता है। हल्के वज़न की अशुद्धियों को हवा के ज़रिए अनाज से दूर करने की इस प्रक्रिया को फटकना कहते हैं।